Good morning everyone, welcome to PW OnlyIAS। दोस्तों, अगर आज का आप the Hindu newspaper notice करोगे तो उसमें एक खबर आपको देखने को मिलेगी, UPSC files criminal case against Puja Khedkar for forgery. देखो, ये जो पूरा केस है ना, ये अपने आप में बहुत सारे क्वेश्चन मार्क्स उठा देता है, क्योंकि आप नोटिस करते हो कि यूपीएससी एक ऐसा हम बॉडी मानते हैं जहां पर जो भी एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है उसमें बहुत ज़्यादा ट्रस्ट लोगों को काफ़ी टाइम तक था, पर ये केस ने काफ़ी हद तक उस ट्रस्ट के ऊपर क्वेश्चन मार्क्स रेज कर दिए हैं। पता है क्यों? क्योंकि इनकी वजह से अगर आप नोटिस करोगे ना, इनका, इन्होंने क्या किया है इस एग्जाम के अंदर, तो आप नोटिस करोगे कि इन्होंने ना अपनी आइडेंटिटी छुपाई या rather I should say fake कर दी। कैसे? इन्होंने दोस्तों अपना नाम बदला, ठीक है चलो नाम बदल लेते हैं लोग, कोई बड़ी बात नहीं है, पर पिताजी का नाम बदला, माताजी का नाम बदला, अपनी फोटोग्राफ बदली, अपने सिग्नेचर बदले, अपनी ईमेल आईडी बदली, अपना मोबाइल नंबर बदला, अपना एड्रेस बदला। ये सब फेक था। Plus at the same time इनके जो सर्टिफिकेट थे, पर्सन विद डिसेबिलिटी हो गया, आपके जो ओबीसी का सर्टिफिकेट हो गया, वो सब मतलब फेक बनाया गया। तो कहने का मेरा अर्थ बहुत ही सिंपल सा है कि क्या इंडिया के अंदर कोई भी सर्टिफिकेट बनाना इतना आसान हो चुका है क्या कि किसी बंदे को कोई डिसेबिलिटी है ही नहीं और वो बड़े आराम से डिसेबिलिटी का सर्टिफिकेट और सर्टिफिकेट बनाया जा रहा है एंड उस वजह से आईएएस ऑफिसर बनते जा रहे हैं? क्या कोई ना कोई तो एक बंदा तो होगा जो किसी पूरे सिस्टम के अंदर ये चेक कर रहा होगा कि भाई इसके सर्टिफिकेट असली हैं भी या नहीं, क्या वाकई में इसको ये चीज़ है। अगर छह बार ये एम्स के मतलब नहीं जाती हैं मतलब अपना चेकअप कराने, तो कोई ना कोई तो होगा ना जो इसको रोक दे कि नहीं भाई आगे आप नहीं बन पाओगे आईएएस ऑफिसर। ये तो पूरा केस तब जाके सामने खुलता है जब ये ज़्यादा अपना स्वैग दिखाने की कोशिश करती हैं कि नहीं मुझे तो अपना पीएन चाहिए, अपनी गाड़ी चाहिए, अपना ये चाहिए, वो चाहिए। अदरवाइज तो हो सकता है ये मुद्दा कभी लाइमलाइट में आता ही ना, कभी लोगों को पता ही ना लगता कि भाई सारा कुछ ही इनकी प्रोफाइल में फेक है। Are you getting my point? और ये तो चलो एक एग्जाम्पल था जो शायद लाइमलाइट में आ गया, लोगों को पता लग गया, थोड़ा सोशल मीडिया ने हाईलाइट कर दिया, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, सब जगह लोगों ने एक दूसरे को शेयर कर दिया, तो बहुत ज़्यादा प्रेशर आ गया यूपीएससी के ऊपर। ऐसे तो शायद हजारों ही और लोग हो सकते हैं जिनको, अ, मतलब जिन्होंने इस चीज़ का मिसयूज किया हो, राइट, जिन्होंने इस तरह से अपने पता नहीं कौन-कौन से सर्टिफिकेट इस तरह से फेक बनाए हों एंड उस वजह से जो आईएएस जैसा या यूपीएससी जैसा जो प्रेस्टीजियस, अ, संस्था है उसके एग्जाम को उन्होंने चीट कर लिया हो। बिल्कुल हो सकता है। ऊपर से और चल छोड़ो यार, हम लोग बात करते हैं ना जनरल स्टडीज पेपर 4 की, उसका नाम ही क्या है, Ethics इंटीग्रिटी एप्टीट्यूड। ये लाया क्यों गया था पेपर? लाया इसलिए गया था कि भाई जो भी लोग जा रहे हैं सर्विस के अंदर उनके अंदर Ethics हो। क्या एक परसेंटेज भी इनके अंदर हम Ethics एक्सपेक्ट, अ, अ, एक्सपेक्ट कर सकते हैं? इंटीग्रिटी क्या एक परसेंट भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं?
और मैं I am I am sure इन्होंने Ethics के अंदर भी अच्छे नंबर लेकर आए होंगे। तो क्या इस पर्टिकुलर जो पेपर को इंट्रोड्यूस किया गया था, क्या इसका कोई भी मतलब सेंस नहीं बनता? सिर्फ लोगों को मतलब डेफिनेशन याद है कि हाँ इमोशनल इंटेलिजेंस की डेफिनेशन ये होती है, इसकी डेफिनेशन ये है, इसकी डेफिनेशन वो है। क्या रियल लाइफ में इनके अंदर Ethics हैं? रियल लाइफ में इनके अंदर इंटीग्रिटी है? शायद नहीं। एक देखो, आज से पाँच साल छह साल पहले का भी एक केस आया था, उसमें एक पर्सन थे, आईपीएस ऑफिसर वो बने थे, उन्होंने ना Ethics के अंदर उस साल शायद हाईएस्ट नंबर लेकर आए थे, हाईएस्ट उस साल के। अगले साल वो चीटिंग करते हुए पकड़े गए, एक माइक्रोफोन के माध्यम से अपनी वाइफ के साथ बात करते हुए चीटिंग करते हुए पकड़े गए। तो ये भी एक क्वेश्चन मार्क उठा देता है कि भाई जो आप इस तरह से अपने एग्जाम्स आप कंडक्ट कर रहे हो, क्या वो फेयर प्रोसेस है भी या नहीं है? Plus at the same time जो आप एग्जाम ले रहे हो, क्या एक्चुअल में वो चेक कर भी रहा है जो आप वैल्यूज एक इंसान के अंदर चेक करना चाहते हो? बाकी देखो यूपीएससी के ऊपर तो बहुत बार क्वेश्चन उठे ही हैं, ठीक है ना, चाहे वो आपकी प्रीलिम्स की आंसर की हो गया, मेंस की मार्कशीट हो गया, वो एक सेपरेट चीजें हैं, ठीक है ना, तो उसके ऊपर भी वो भी रिफॉर्म्स डेफिनेटली आने चाहिए। पर डेफिनेटली मैं ये एक्सपेक्ट करूंगा यूपीएससी से कि ये अगर एक ही केस था ना, तो मतलब एक केस है नहीं वैसे ये, ठीक है, बहुत सारे ऐसे और भी केसेस होंगे जो हमें पता ही नहीं है, तो उनके ऊपर भी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए ताकि लोगों के सामने सच्चाई आ पाए एंड जो ट्रस्ट हमारा यूपीएससी के साथ इतने सालों से बना हुआ है वो हमेशा मेंटेन रहे, राइट दोस्तों। और अगर बात करूं न्यूज़ की, तो यहाँ पर आप नोटिस कर रहे हो उनको मिलेगा कि दरअसल में ना क्या हुआ कल, आप लोग अगर एक विंडोज़ वाला आप पीसी यूज़ करते हो तो हो सकता है आपके पीसी में भी इस तरह से ब्लू स्क्रीन देखने को मिली होगी। दरअसल में माइक्रोसॉफ्ट का एक अपडेट था जिसकी वजह से पूरी दुनिया भर में हमें ये इशू देखने को मिला कि जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है ना माइक्रोसॉफ्ट का, जो विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम की मैं बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पर एक बहुत बड़ा फ्लॉ देखने को मिला जिस वजह से पूरी जगह के ऊपर ब्लू स्क्रीन हमें देखने को मिल रही। अब क्योंकि आपके पीसीज वगैरह काम नहीं कर रहे तो बहुत सारी चीज़ें ठप होगी, इसमें आपका बैंकिंग सिस्टम भी हो गया, आपकी एयरलाइंस हो गया, बिल्कुल एक तरह से सब कुछ ठप हो गया। इवन ऐसा बताया जा रहा है कि एयरपोर्ट्स के ऊपर जो आपको मिलते हैं ना, जो आपके बोर्डिंग पास वगैरह मिलते हैं, वो प्रिंट होके नहीं आ रहे थे। अब वो कैसे आ रहे थे, उनको हाथ से लिखा जा रहा था कि हाँ ये बंदे का ये बोर्डिंग पास है। तो आप नोटिस कर रहे हो कि हमारी कितनी ज़्यादा डिपेंडेंसी है एक सिंगल ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर। ऐसा बताया जा रहा है कि दुनिया भर में लगभग 75% जो आपको पीसीज देखने को मिलते हैं वहां पर विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम ही यूज होता है। हालांकि बहुत सारी और भी चीज़ें, आईओएस हो गया या बाकी चीज़ें हो गया, एप्पल का हो गया एंड आपका उबंटू वगैरह हो गया, पर विंडोज़ के ऊपर डिपेंडेंसी अपनी बहुत ज़्यादा है। तो काफ़ी सारे लोगों का क्वेश्चन मार्क यहाँ पे ये भी उठता है कि क्या इंडिया को भी खुद का अपना ऑपरेटिंग सिस्टम एक बना लेना चाहिए ताकि कुछ ऐसी दिक्कत अगर फ्यूचर में हो तो हम लोग रेडी रहें उस चीज़ के लिए। तो ये एक क्वेश्चन मार्क हमें कल की घटना ने यहाँ पे बताया है। दोस्तों डेट है आज की 20 July 2024 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर न्यूज़ डिस्कशन के अंदर। पहला जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है आपका चांदीपुरा वायरस के बारे में। देखो इसको थोड़ा समझना इंपॉर्टेंट हो जाता है।
दरअसल में आप जानते हैं ना, पुणे के अंदर हमारा एक इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है NIV, national institute of virology. इसने यहाँ पे कंफर्म कर दिया है कि अभी एक बच्चे की डेथ हुई थी, वो चांदीपुरा वायरस की वजह से हुई थी। अभी तक ऐसा बताया जा रहा है कि देखो ये कुछ जगह 12 है, कुछ जगह 15 आपको नंबर देखने को मिलेगा, किसी जगह ये नंबर ज़्यादा भी बताया गया है कि इतने केसेस हमें यहाँ पे चांदीपुरा वायरस के देखने को मिल रहे हैं। मतलब और काफ़ी सारे लोगों की यहाँ पे डेथ भी हमें देखने को मिल गई है। ये नंबर अपडेट होता जा रहा है, ये नंबर बढ़ चुका है अब बेसिकली। एक्चुअल में अगर मैं बात करूं इस पर्टिकुलर चांदीपुरा वायरस की, तो आपको ध्यान में रखना है कि ये जो वायरस है ना, ये बच्चों को, चिल्ड्रन को मैसिवली इंपैक्ट करता है। एंड वो बच्चे जिनकी उम्र 15 साल से कम होती है ना, तो उनको मैसिवली यहाँ पे ये इम्पैक्ट करता है। अभी के लिए आपको ये मेजरली आपको गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, इन तीन स्टेट्स के अंदर देखने को मिलेगा, जहां पर से आप नोटिस करोगे गुजरात में ही मेजर हमें आउटब्रेक अभी देखने को मिल रहा है। अब थोड़ा सा इस वायरस की बात करें तो ये सी एच पी वी जो चांदीपुरा वायरस है, ये क्लासीफाई किया जाता है अंदर रेब्डोविरिडी फैमिली, जो कि उस वायरस को भी इंक्लूड करता है जो कि रेबीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है। Plus at the same time देखो ये ट्रांसमिट किया जाता है कुछ ना कुछ फैक्टर के द्वारा, जैसे आपका सैंड फ्लाइज हो गया, ठीक है, ये कुछ नाम है सैंड फ्लाइज के, इनके द्वारा इसको यहाँ पे ट्रांसमिट किया जाता है, या फिर इवन मॉस्किटोज। आप लोगों ने एडीज इजिप्टी मॉस्किटो के बारे में पक्का ही पक्का सुना होगा, ठीक है। बहुत सारे जब हम डिजीजेस की बात करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल डेंगू की बात करते हैं, तो डेंगू भी एडीज इजिप्टी मॉस्किटो के द्वारा ही यहाँ पे कॉज होता है। तो यही आपका मॉस्किटो के बाइट से आपको ये चीज़ भी हो सकती है। अगर देखो मैं बात करूं तो जैसे मैंने कहा कि ट्रांसमिट कैसे होता है, इनके बाइट से ही, ये जो आपके सैंड फ्लाइज थी या आपके जो आपके मॉस्किटो की बात कर रहा था, इन्हीं के से थ्रू ये ट्रांसमिट होता है। यहाँ पर इन्फेक्शन ये आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम को इफेक्ट करता है, जिस वजह से इंसेफ्लाइटिस हो जाता है। इंसेफ्लाइटिस होता है आपके ब्रेन टिश्यू का इन्फ्लेमेट होना। Plus at the same time आपके अंदर जिस पर्सन को ये होता है उसको फीवर हो गया, बॉडी एक हो गया, हेडेक हो गया, ये सब चीज़ें भी देखने को मिल जाती हैं। ये स्टार्टिंग में ये सब चीज़ें होती हैं, बट बाद में वो इंसेफ्लाइटिस यानी कि ब्रेन टिश्यू का इन्फ्लेमेशन हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो बहुत सारे और भी साथ साथ में चीज़ें बढ़ती रहती हैं, पर पॉइंट पता क्या है, यहाँ पर दिक्कत ये है कि इसकी ना जो केस फर्टिलिटी रेट होती है, यानी कि अगर किसी पर्सन को ये हो गया तो डेथ के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। लगभग ऐसा बताया जा रहा है कि 50% डेथ के केसेस होते हैं एंड ये तेज़ी से फैलता है। मान लो आज सुबह आपको फीवर होगा, शाम को ही इस पर्सन को यहाँ पे इंसेफ्लाइटिस हो जाएगा। तो इस तरह से बहुत ही स्पीडली मतलब ये चीज़ फैलती है और रेदर I should say एक पर्सन को इफेक्ट करती है, जिस वजह से हमें उस चीज़ को टैकल करने का टाइम भी बहुत कम लगता है, मतलब टाइम बहुत ही कम होता है। तो मान लो एक इंसान को सुबह फीवर हुआ ना, तो अब ठीक है यार उसको ट्रीट करने की कोशिश करेंगे, पर अगर उस बंदे को शाम को ये चीज़ होगी, अगले दिन सुबह कुछ और ब्रेन या ऑर्गन फेलियर हो गया, तो उसको टैकल करना ही बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ऐसा नहीं है कि इसमें टाइम ज़्यादा लगता है, नहीं, ये तो बहुत कम टाइम के अंदर ये फैल सकता है। ये दिक्कत होती है एक इंसान के अंदर अगर मान लो ये हो जाए। और ध्यान रखने वाली बात ये है कि देखो यहाँ पर हमारे पास कोई भी इसकी वैक्सीन अवेलेबल नहीं है, कोई भी प्रॉपर ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है। तो ट्रीटमेंट सर करेंगे कैसे? ट्रीटमेंट हमारा सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट होगा कि मान लो किसी इंसान को बुखार है तो बुखार को ट्रीट कर दिया, बॉडी एक है तो बॉडी एक को ट्रीट कर दिया, तो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट होता है। यहाँ पर कोई प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं है, ना ही कोई हमारे पास यहाँ पे वैक्सीन देखने को मिल जाती है, और इसी वजह से सिम्टम्स को मेंटेन करना भी बहुत मुश्किल बन जाता है। बाकी आप नोटिस करोगे यार, जो आपके रूरल एरियाज, ट्राइबल एरियाज, जो पेरिफेरल एरियाज होते हैं, जहां पर आपको सैंड फ्लाइज हो गया या मच्छर हो गया वो देखने को मिलते हैं, तो उसके साथ यहाँ पे लिंक हो जाता है। एंड जैसे ही मानसून सीजन आता है तो मच्छर वच्छर खूब होते हैं, तो उस समय यहाँ पर हमें इस तरह के आउटब्रेक्स देखने को मिल सकते हैं। बाकी अगर हम बात करें जो आपके कच्चे हाउसेज होते हैं ना, तो वहां पर आप जानते हो जो काउ डंग होता है, जो पाथियां होती हैं बेसिकली, उनसे कई बार उनको पेंट किया जाता है काउ डंग वगैरह से, तो जिस वजह से कहीं ना कहीं आउटब्रेक यहाँ पे ये बढ़ सकता है। तो ये कुछ पॉइंटर्स थे चांदीपुरा वायरस के बारे में जो आपको जानने चाहिए। एक आपके दिमाग में डाउट आएगा, सर ये चांदीपुरा क्या है आखिर? दरअसल में दोस्तों ये चांदीपुरा ना आपका महाराष्ट्र के अंदर आपको एक गाँव देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ऐसा बताया जा रहा है कि 1965 के अंदर ना पहली बार जो चांदीपुरा वायरस देखा गया था वो आपको यही महाराष्ट्र के इस गांव चांदीपुरा में ही देखने को मिला था, तो इस वजह से इसका नाम चांदीपुरा वायरस है। हालांकि देखो नाम बदलना चाहिए इस चीज़ को, ये ठीक नहीं है किसी जगह के ऊपर किसी वायरस का नाम रखना, पर अभी फिलहाल के लिए तो इसको नाम चांदीपुरा वायरस ही दिया गया है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। आज से हमारे जो गुरु पूर्णिमा का त्यौहार जो स्टार्ट होने जा रहा है, उसी के रिगार्डिंग आपके लिए कुछ यहाँ पे बहुत अच्छे हमारी टीम की तरफ से यहाँ पे अफोर्डेबल ऑफर्स आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसके माध्यम से आपके जो आपके फाउंडेशन बैचेस होंगे, चाहे संकल्प है, प्रहार है, आपके टाइटन है, ठीक है, plus at the same time प्रारंभ के जो बैचेस हैं वो आपको बहुत ही अफोर्डेबल कॉस्ट के अंदर देखने को मिल जाएंगे। Plus at the same time इस गुरु पूर्णिमा के अवसर के ऊपर आप हमारे जो ऑप्शनल बैचेस हैं, ये सारे उनके नाम यहाँ पे लिखे हुए हैं, इनको एनरोल कर सकते हैं बहुत ही कम प्राइजेस के ऊपर। इसके साथ ही साथ जो सृजन मेंस बैच है आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं आपको इन सब चीज़ों के लिंक्स डाल दूंगा, तो वहां पर जाकर आप इनके अंदर एनरोल कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों हमारा टॉपिक है हमारा CEPI के बारे में, that is coalition of epidemic preparedness innovation. Sir ये क्या है CEPI? देखो दरअसल में 2017 के अंदर CEPI coalition of epidemic preparedness innovation को यहाँ पे लॉन्च किया गया। इसमें क्या है, एक तो भारत की सरकार है और आपकी नॉर्वे सरकार आपको देखने को मिल जाएगी। इसको एस्टेब्लिश किया गया था डावोस स्विट्जरलैंड के अंदर। सरकारें तो डेफिनेटली दो है, यानी कि पब्लिक आपके सरकारों का रोल है, पर उसके अलावा अगर मैं बात करूँ ना तो आपकी जो Bill and Melinda Gates foundation हो गया वो, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम हो गया वो, एंड साथ ही साथ वेलकम ट्रस्ट, ये भी साथ में मिलकर यहाँ पे इसको लॉन्च किया गया था। अब आप पूछेंगे सर वेलकम ट्रस्ट क्या है? ये एक फाउंडेशन है जो कि हेल्थ रिसर्च के ऊपर काम करती है। बेसिकली लंदन यूके की आपको ये एक हेल्थ रिसर्च फाउंडेशन देखने को मिल जाएगी, जिसका फोकस है कि एनिमल हेल्थ और ह्यूमन हेल्थ को कैसे बेहतर करें। तो इन सब ने मिलकर यहाँ पे इसको फाउंड किया था।
इसका पर्पस पता क्या था? पर्पस ये था कि भाई आगे फ्यूचर में बहुत सारी हमारे सामने डिजीजेस आ सकती हैं, तो हम ना पहले से ही तैयार रहें। किस तरह से तैयार? ताकि हमारे पास अच्छे से हम तेज़ी से वैक्सीन को डेवलप कर पाएँ। कोई भी एपिडेमिक या पेंडेमिक थ्रेट आता है तो उसके लिए हम पहले से ही रेडी होने चाहिए एंड इंश्योर करना चाहिए कि ये जो वैक्सीन वगैरह ये सबको मिल पाए। इसी पर्पस के साथ यहाँ पे सीईपीआई को यहाँ पे फाउंड किया गया था। जैसे एक ना हमने, अगर आप प्रीलिम बूस्टर रेगुलरली फॉलो करते हो तो हमने काफी टाइम पहले डिजीज एक्स को डिस्कस किया था। डिजीज एक्स का, एक्स का मतलब क्या होता है? जैसे मैथ्स की बात होती है ना, तो एक्स क्या होता है? वेरिएबल होता है या फिर एक्स अननोन होता है जिसको हमें ढूंढना होता है, फिर बाद में हम आंसर आता है एक्स इक्वल टू थ्री, है ना। ये एक्स अननोन स्टार्टिंग में होता है, बिल्कुल। तो इस तरह से जब मैं बात करता हूँ ना डिजीज एक्स की, हमें पता नहीं है कि कौन सी डिजीज है, पर ऐसा पता है कि एक ऐसी डिजीज आने वाली है फ्यूचर के अंदर जो बहुत ही भयंकर हो सकती है। तो हमें क्या करना पड़ेगा? हमें पहले ही उसके लिए रेडी होना पड़ेगा। तो यहाँ पे सीईपीआई का पर्पस यही है कि 50 से ज़्यादा वैक्सीन कैंडिडेट्स का हम डेवलपमेंट करें, मतलब उनको बैक करें बेसिकली उनके डेवलपमेंट को। Plus at the same time इनका एक फोकस और भी है, हंड्रेड डेज मिशन। ये क्या है? अगर मान लो आ, कोई भी नया थ्रेट आता है ना, तो विद इन हंड्रेड डेज ही हम कहीं ना कहीं safe, effective and globally accessible vaccine उसके लिए बना पाएं। ये सीईपीआई का यहाँ पे पर्पस हमें देखने को मिल जाएगा फॉर द जो प्लान जो है इनका पाँच साल का 2022 से 2026 तक का। तो ये सीईपीआई के बारे में आपको जानना था। बाकी रिसेंटली यहाँ पर हमारा जो minister of science and technology है उनके द्वारा यहाँ पे एशिया की पहली प्री क्लिनिकल नेटवर्क फैसिलिटी को लॉन्च किया गया, इनॉग्रेट किया गया अंडर सीईपीआई। तो इस वजह से न्यूज़ में था। बाकी अदरवाइज आपको इसका पर्पस पता होना चाहिए कि सीईपीआई आखिर होता क्या है। नेक्स्ट दोस्तों हमारा टॉपिक है प्रोजेक्ट अस्मिता के बारे में। एक बार आप अस्मिता की फुल फॉर्म आप पढ़ लीजिए, यहाँ पर आप देख पाओगे augmenting study materials in Indian languages through translation and academic writing. देखो आप लोग ना जानते होंगे शेड्यूल कौन सा, शेड्यूल एट के बारे में, है ना। शेड्यूल एट के अंदर आपको कितनी लैंग्वेजेस देखने को मिलती हैं? आप बोलोगे सर बाईस लैंग्वेजेस, बिल्कुल ठीक बात है। अब फोकस हमारा ये है ना कि जो हमारी बाईस शेड्यूल लैंग्वेजेस हैं उनके अंदर हम यहाँ पे आपकी जो एकेडमिक राइटिंग है, आपकी ये जो सारी चीज़ें हैं, बुक्स को हम यहाँ पे डेवलप करें, ठीक है। तो ऐसा बोला जा रहा है कि आप एक काम कीजिए, हज़ार बुक्स को डेवलप कीजिए और हज़ार जो बुक्स होंगी वो बाईस लैंग्वेजेस के अंदर होंगी, तो टोटल हमारे पास बाईस हज़ार बुक्स हमारी डेवलप हो जाएंगी in the next five years. ये यहाँ पे पर्पस है इस प्रोजेक्ट अस्मिता का। तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन और साथ ही साथ अगर हम बात करें यूजीसी, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के द्वारा इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया है ताकि एजुकेशन रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी को बढ़ाया जा पाए इन these Indian languages. तो जो आपकी शेड्यूल आठ के अंदर बाईस लैंग्वेजेस हैं उनके अंदर इन चीज़ों की एक्सेसिबिलिटी बन जाएगी। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो यूजीसी मैंने बता दिया, और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंतर्गत ये जो भारतीय भाषा समिति है ना, जो कि कमेटी है with in ministry of education, उसके द्वारा यहाँ पे इसको लॉन्च किया गया है। कोशिश देखो यही है कि एक्चुअल में हमारे देश की जो यूनिटी है, उसको हम समझ पाएँ। ये यूनिटी इन डाइवर्सिटी हमारी इसी को तो बोलते हैं। Plus at the same time हमारे देश में एक तरह से जो लिंकेज है वो बना रहे, लिंग्विस्टिक डिवाइड्स हैं तो उसको हम एक तरह से ब्रिज कर पाएँ। यही प्रोजेक्ट अस्मिता का पर्पस आपको देखने को मिल जाएगा। तो थोड़ा सा इसका फर्दर भी आप देख सकते हो। वैसे हालांकि ऐसे क्वेश्चन जब बनते हैं ना कि प्रोजेक्ट अस्मिता क्या है, बस ऐसा ही क्वेश्चन बनता है, बहुत डिटेल में नहीं जाता यूपीएससी। तो अगर मैं इस पर बात करूं तो इंडियन लैंग्वेजेस को इंटीग्रेट करने का यहाँ पे पर्पस है ताकि एक्सेसिबिलिटी इंप्रूव हो। थर्टीन नोडल यूनिवर्सिटी को यहाँ पे सिलेक्ट किया गया है ताकि इस प्रोजेक्ट को यहाँ पे वो रन कर पाएँ। एंड साथ ही साथ यहाँ पे उनके लिए एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर भी बताया गया कि कैसे ये चीज़ करनी है। इसके लिए क्या होगा, जो आपके नोडल ऑफिसर्स होंगे, ऑथर्स होंगे, उनको आइडेंटिफाई किया जाएगा, टाइटल, सब्जेक्ट, प्रोग्राम सब कुछ बताया जाएगा। एंड उस हिसाब से फिर हमारे पास बाईस हज़ार बुक्स इस तरह से डेवलप हो जाएंगी in Indian language in the next five years under project Asmita. अगला दोस्तों हमारा टॉपिक है आई सी ए एल के बारे में, international centre for audit of local government. देखो ऑडिटिंग आप जानते हो बिल्कुल, कुछ भी आपने पैसा वगैरह खर्च किया तो क्या वो सही पर्पस के लिए खर्च किया, सही ढंग से उसको खर्च किया, क्या एक्चुअल में उसका आउटपुट निकला भी या नहीं निकला, ठीक है। तो पैसे का आपको अगर देखना होता है ना, प्रॉपर चेकिंग करनी होती है, तो ऑडिटिंग उसके अंदर हमारी काफ़ी हद तक मदद कर देती है। अब यहाँ पर पता क्या हुआ है, ऑडिटिंग यहाँ पे हम बात करेंगे किसकी, लोकल गवर्नेंस के रिगार्डिंग। अगर मैं थोड़ा अभी तक आपको बताऊं ना, तो अभी भी लोकल बॉडीज की ऑडिटिंग होती है, ऐसा नहीं कि नहीं होती। एक्चुअल में क्या होता है ना, आप नोटिस करोगे एक हमारे पास examiner of local fund account या फिर आपके director of local fund account, ये ऑडिट करते हैं कि जो भी आपके लोकल गवर्नमेंट्स को, जो आपकी, अ, लोकल बॉडीज को जो भी फंड वगैरह दिया गया है उसका कैसे यूज हुआ, उसको ऑडिट यहाँ पे इनके द्वारा किया जाता है। बाकी कैग भी जो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल है वो भी यहाँ पे इसका ऑडिट वगैरह करते हैं इन तीनों का। बाकी सुपरविजन भी यहाँ पे डेफिनेटली कैग प्रोवाइड करते हैं। तो ये तो करंट वाला सिस्टम हो गया, पर एक्चुअल में ना इस सिस्टम के अंदर कुछ ना कुछ इश्यूज हैं। फॉर एग्जांपल देखो, देश भर में आपकी जो ढाई लाख पंचायत हैं और आठ हज़ार अर्बन लोकल बॉडीज हैं, इनमें आपस में बिल्कुल भी कोलेबोरेशन नहीं है ऑडिटिंग के पर्सपेक्टिव से। प्लस कुछ जगह पे कुछ अलग तरह की प्रैक्टिस चल रही है, कुछ जगह पे अलग तरह की, तो आपस में एक दूसरे से सीखने का मैकेनिज्म नहीं है। Plus at the same time देखो, गोल प्रैक्टिस के साथ अभी हम अलाइन नहीं करते हैं। एंड इसके अलावा जो भी आपके फंड यूटिलाइजेशन के अंदर इनएफिशिएंसीज होती है ना, वो भी देखने को मिलती है। पता क्यों? क्योंकि बहुत सारी म्यूनिसिपैलिटीज अभी तक भी आपकी ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को नहीं यूज करती। अब नहीं यूज करेंगे तो दिक्कत तो आएगी आएगी। अब यही सारी दिक्कतों को सॉल्व करने के लिए हमारे पास आ गया है ICAL, international centre for audit of local governance. अब ये राजकोट गुजरात के अंदर यहाँ पे इनॉग्रेट किया गया हमारे जो कैग हैं भारत के गिरीश चंद्र मुर्मू जी के द्वारा। अब ये पहला एक ऐसा इनिशिएटिव होगा जिसके माध्यम से एक ग्लोबल स्टैंडर्ड बन जाएगा लोकल बॉडीज के लिए कि उनको कैसे ऑडिट करना है। Plus at the same time इसी को ही as a policy maker and auditors भी यूज करेंगे, सब अपनी बेस्ट प्रैक्टिस को यहाँ पे शेयर करने की कोशिश करेंगे। तो एक तरह से ना लोकल गवर्नमेंट ऑडिटर्स की इंडिपेंडेंस और बेहतर हो पाएगी एंड प्रॉपर मैकेनिज्म बन पाएगा जिसके माध्यम से फाइनेंशियल परफॉर्मेंस इंप्रूव होगी एंड लोगों के पास हम जो सर्विस डिलीवरी करते हैं वो भी बेहतर हो पाएगा। बाकी ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताई ये सभी आईसीएल इसके अंदर हमारी मदद कर देगा।
नेक्स्ट दोस्तों एक बिल्कुल छोटा सा टॉपिक है प्रोजेक्ट स्ट्रॉबेरी के बारे में। दरअसल में प्रोजेक्ट स्ट्रॉबेरी का मतलब ये नहीं है कि हमें स्ट्रॉबेरी की प्रोडक्शन इंक्रीज करनी है, नहीं। यहाँ पर दरअसल में आप लोग चैट जीपीटी के बारे में जानते होंगे और चैट जीपीटी बनाया गया था ओपन एआई के द्वारा। अब ओपन एआई के द्वारा ना एक नया एआई मॉडल यहाँ पे लाया जा रहा है जिसका नाम है क्या, प्रोजेक्ट स्ट्रॉबेरी। अब इसके अंदर पता क्या होगा, इसके अंदर ना बेसिकली जो आपकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसमें हम रीजनिंग को कैसे बेहतर कर सकते हैं वो यहाँ पे इंक्रीज करने की कोशिश करी जा रही है। बेसिकली आपका जो एआई मॉडल्स होंगे उनके अंदर जो एबिलिटी होगी वो और भी एक मैसिव लेवल के ऊपर चली जाएगी। फॉर एग्जाम्पल वो हर चीज़ को प्लान कर पाएंगे, अपने आप से इंटरनेट को सर्च कर पाएंगे एंड साथ ही साथ इन डेप्थ हर चीज़ के बारे में रिसर्च कर पाएंगे। तो एक तरह से रीजनिंग काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो पाएगी। आप लोग जानते ही होंगे ना कि यार आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बहुत ज़्यादा यूज़ है और जब स्ट्रॉबेरी मॉडल इसमें अंदर आ जाएगा जहां पर एआई की पावर और भी इंक्रीज हो जाएगी तो बहुत सारे साइंटिफिक ब्रेक थ्रू कर पाएंगे, क्योंकि वो अपने आप से रिसर्च कर पा रहा है, अपने आप से नए नए हाइपोथेसिस प्रपोज कर पा रहा है, अपने आप से रीजनिंग कर पा रहा है। Plus at the same time drugs discovery के अंदर, मेडिकल के अंदर हेल्प हो जाएगी, मैथमेटिकल एंड इंजीनियरिंग चैलेंजेस को यहाँ पे टैकल किया जा पाएगा एंड साथ में ही आपके नए आर्ट म्यूजिक को क्रिएट करना, वीडियो जनरेट करना, ये सब चीज़ें बहुत आसान हो पाएंगी अगर ये प्रोजेक्ट स्ट्रॉबेरी प्रॉपर से इंप्लीमेंट हो पाया। अगला दोस्तों एक प्लेसेस इन न्यूज़ के रिगार्डिंग टॉपिक है कोलंबिया के बारे में। देखो कोलंबिया के अंदर ना एक बहुत बड़ी दिक्कत आ गई है, वो ये है कि अगर मैं बात करता हूँ ना ड्रग्स की और स्पेशली बात करूँ मैं कोकीन की, तो कोकीन की इंडस्ट्री का बहुत एक मेजर निर्भरता कहाँ पे है, कोलंबिया के ऊपर। जिस वजह से ना क्या हो गया है कि ये ड्रग की वजह से, टू मच कोकीन की वजह से कोलंबिया में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ गई है। आप लोगों ने ना एक बहुत ही फेमस पर्सन का नाम सुना होगा, पैब्लो एस्कोबार, है ना, सुना है ना। तो ये कोलंबिया से ही बिलोंग करते थे, इनको कोलंबियन ड्रग लॉर्ड के नाम से भी जाना जाता है, राइट। तो उस मुद्दे को डिस्कस नहीं करेंगे, थोड़ा सा बस हमें इसकी लोकेशन को जानना है, कोलंबिया की लोकेशन को। एक्चुअल में ना आप नोटिस करोगे कोलंबिया आपको साउथ अमेरिका के अंदर देखने को मिल जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपको कोलंबिया के बारे में ध्यान रखनी है ना कि साउथ अमेरिका की ये एकमात्र ऐसी कंट्री है जो आपका Pacific Ocean and Atlantic Ocean दोनों के साथ बॉर्डर टच करती है, और कोई भी साउथ अमेरिका कंट्री ऐसी नहीं है जो अटलांटिक और पैसिफिक ओशन दोनों को बॉर्डर टच करे, बट यहाँ पे कोलंबिया हमें देखने को मिल जाती है। बाकी जो स्पेनिश यहाँ पे मेजर लैंग्वेज है वही यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज आपको देखने को मिल जाती है। इसके साथ ही आप लोग पैसिफिक रिंग ऑफ फायर के बारे में जानते होंगे, तो पैसिफिक रिंग ऑफ फायर के अंदर आपका कोलंबिया भी आता है, तो काफ़ी सारे यहाँ पे हमें इरप्शंस और अर्थक्वेक्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। इसके साथ ही अगर मैं बात करूं तो यहाँ से कोलंबिया से ही आपको एंडीज माउंटेन भी जाती हुई देखने को मिल जाएगी, ठीक है ना। एंड यहाँ पे आपको अलग अलग तरह के डाइवर्स टेरेन्स देखने को मिल जाएंगे, चाहे उसमें डेजर्ट हो, हाईलैंड्स हो, ग्रासलैंड्स हो, और अमेजॉन रेन फॉरेस्ट भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। बाकी देखो इसके बॉर्डरिंग कंट्रीज तो आप देख ही पाओगे, पर ये चीज़ें आपको डेफिनेटली पता होनी चाहिए कि ये आपका नॉर्दर्न एंड वेस्टर्न हेमिस्फीयर के अंदर आपका लोकेटेड है। This is known as Colombia. I hope this makes sense to everyone.
ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। दो क्वेश्चंस मैं आपको आज के लिए होमवर्क दे रहा हूँ। एक है डिस्क्रिशनरी पावर्स गवर्नर के बारे में, तो इसका आंसर आप मुझे बताइएगा, एंड दूसरा आपका होमवर्क रहेगा original jurisdiction of Supreme Court के बारे में। तो दो सवालों का आंसर आप मुझे नीचे कमेंट्स में बता सकते हो। कल मैंने आपको होमवर्क दिया था, एक था पंचायत की, मतलब मेंबर ऑफ पंचायत बनने के लिए मिनिमम एज कितनी होती है, तो ये 25 साल नहीं होता, ये स्टेटमेंट गलत है, ये आपकी 21 ईयर्स आपको देखने को मिल जाएगी। तो फर्स्ट स्टेटमेंट is wrong. अगर मैं बात करूं सेकंड स्टेटमेंट की, तो सेकंड स्टेटमेंट अपने आप में बिल्कुल सही है। एक्चुअल में क्या होता है ना कि अगर मान लो कोई पंचायत है वो अपना पूरा 5 साल का टेन्योर कंप्लीट नहीं कर पाई, मान लो 3 साल के बाद ही वो डिसॉल्व होगी, तो जो नई पंचायत बनेगी ना वो सिर्फ और सिर्फ 2 सालों के लिए बनेगी, 5 सालों के लिए नहीं बनेगी। तो यानी कि it is it is constituted only for the remainder period. ये रिमाइंडर मतलब 5 में से जितने बच गए थे, कितने बच गए थे, 2 साल बच गए थे ना, तो सिर्फ 2 साल तक काम करेगी। तो ये सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, तो option B two only will be the right answer. दूसरा मैंने आपसे पूछा था ये वाला क्वेश्चन। अब यार देखो ऐसे क्वेश्चन देख के ना बहुत सारे बच्चे अक्सर डर जाते हैं, यार ये तो क्वेश्चन ही बहुत लंबा लग रहा है, है कि नहीं। एंड मैं आप लोगों को ना ये जो चीज़ें बताता हूँ, ये आप लोगों के जो सीनियर स्टूडेंट्स हैं उन्होंने मुझे कभी ना कभी बताई है कि यार ये क्वेश्चन सर मेरे से नहीं होते ऐसे वाले, है ना। तो आप लोग भी थोड़ा सा समझा करो, ऐसा नहीं होता कि क्वेश्चन लंबा है तो टफ ही होगा, ये थोड़ा सा आप इमेजिन करो, ऐसा नहीं होता। आपको यहाँ पे थोड़ा सा चीजें पढ़नी पड़ेंगी, ऐसे लंबे क्वेश्चंस भी मे बी हो सकता है लेटर पार्ट में अटेम्प्ट करो, बट कई बार आसान क्वेश्चंस भी होते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखो यार, जैसे फॉर एग्जाम्पल इसमें मैं सेकंड स्टेटमेंट की बात करूं, यहाँ पर ये कह रहा है कि संविधान के अंदर जो आपका इनकैपेसिटी एंड प्रूवन मिसबिहेवियर है, इसको यहाँ पे डिफाइन किया गया है और इसकी डिटेल्स दी गई हैं। देखो ऐसे क्वेश्चन ना यूपीएससी ने कई बार पूछे हुए हैं कि यूपी की आपका आ, संविधान के अंदर ये डिफाइंड है, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट डिफाइंड है, अनटचेबिलिटी डिफाइंड है। नहीं, ये सब चीजें नहीं डिफाइंड है। इवन आपका इनकैपेसिटी एंड प्रूवन मिसबिहेवियर भी यहाँ पे डिफाइंड नहीं है। तो ये वाला थोड़ा सा ना आपका, अगर आपने पीवाई को अच्छे से करे होते तो आपको पता लगता है यार ये सब चीजें डिफाइंड नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। तो सेकंड स्टेटमेंट तो गलत हो जाती है, इसमें कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए। उसके अलावा अगर आप स्टेटमेंट 4 की बात करो तो ये भी आप कर सकते थे। यहाँ पर आप जानते हो कि यार जज का अगर इंपीचमेंट होता है तो बिल्कुल उसका प्रोसेस एकदम यही होता है कि क्या होता है कि दोनों के दोनों जो हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट है वहां पर मोशन बैकअप होना चाहिए। कैसे? Total membership of house and not less than two third of total member of that house present and voting. तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। तो आप ना एटलीस्ट इतना जरूर कर सकते थे कि आप option C and option D तक पहुंच गए, इतना तो होना चाहिए था। बाकी मैं थोड़ा बहुत समझ सकता हूं कि किसी को शायद फर्स्ट स्टेटमेंट ना पता हो या थर्ड ना पता हो, I can agree to this, but second और फोर्थ स्टेटमेंट तो आप पहुंच सकते थे। बट बाकी मैं बता देता हूं, अगर मैं बात करूं, देखो ये बात बिल्कुल स्टेटमेंट ठीक है कि जो इंपीचमेंट का जजेस का प्रोसेस है वो यहाँ पे दिया गया है, जजेस इंक्वायरी एक्ट, ये बात अपने आप में करेक्ट है। एंड ये जो पहली स्टेटमेंट यहाँ पे कह रहा है ना कि मान लो कि जज सुप्रीम कोर्ट के जज को इम्पीच करना है, तो वो स्पीकर के पास जाएगा, बिल्कुल ठीक बात है। अब ध्यान रखने वाली बात यह है कि स्पीकर इस मोशन को एक्सेप्ट करे या ना करे, ये स्पीकर के ऊपर होता है। तो ये जो लिखा है ना कैनॉट बी रिजेक्टेड, ये बात अपने आप में गलत हो जाएगी। स्पीकर के ऊपर होता है कि क्या वो उसको एक्सेप्ट करना चाहता है या नहीं करना चाहता। तो इसलिए इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी, थ्री एंड फोर। ठीक है दोस्तों, तो ये थी आज की डिस्कशन। तीन चीज़ों का होमवर्क मैं आपसे दे रहा हूँ, ट्रू एंड फॉल्स की फॉर्म में आंसर आप मुझे नीचे कमेंट्स में इसका बताइएगा, इनमें से कौन सा ठीक है कौन सा गलत है। कल जो मैंने होमवर्क दिया था, जैसे एक था नीति आयोग के बारे में, तो दरअसल में ये प्राइम मिनिस्टर की चेयरमैनशिप के अंतर्गत काम करता है, तो पहला आपका स्टेटमेंट गलत है। पीएम श्री डेफिनेटली आपकी सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, तो this is correct. Seine river की अगर हम बात करें तो आपको ये फ्रांस के अंदर देखने को मिल जाएगा, तो ये स्टेटमेंट आपकी गलत हो जाएगी। तो दोस्तों ये थी आज की डिस्कशन। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Thank you very much for the discussion.